हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। सो गाइज़, आज इवनिंग पूजा में मैं आपको एक खास चीज़ें बताने वाली हूँ, तो कहीं जाइएगा नहीं, वीडियो बहुत छोटा सा है। वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपना प्यार सपोर्ट जरूर मुझे दें। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो इस शाम का टाइम छः बज चुके हैं, क्योंकि इस टाइम का जो समय चल रहा है जल्दी ही मतलब अंधेरा हो जाता है, साढ़े पाँच बजे तक अंधेरा हो जाता है। तो सुबह तो मैंने टीका वगैरह करके पूजा मतलब सुबह की भी आप तक शेयर करूँगी, लेकिन आज तो इवनिंग का है, तो इवनिंग की वीडियो मैं आप तक शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं जो दीपक है वो सब मैं इकट्ठा कर ली हूँ। मतलब अगर आप चाहें तो जो सुबह का दीपक जला है उसी में जला सकते हैं, अन्यथा आप हटा भी सकते हैं, मतलब उसको साफ ऑफ करके फिर। तो आज मैंने सुबह मतलब धुल दिया था, तो दूसरा दीपक मैं इस टाइम लगा रही हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले तो जितना फूल वगैरह मैंने चढ़ाया है वो मैं हटा लूँगी और अच्छे से भगवान को क्लीन कर दूँ। जो टीका वगैरह मैंने भगवान को सुबह लगाया था उस टाइम मैं साफ़ कर दूँगी। और आप देख रहे हैं यहाँ पे एक गिलास या एक लोटिया या आप कुछ कह सकते हैं, मतलब हमेशा पूजा मंदिर में एक पानी का लोटा ज़रूर होना चाहिए। आप कुछ भी करें या ना करें, लेकिन ये चीज़ें आप कभी ना भूलें। तो ये हमारे पास शालिग्राम है और सारे भगवान जी हैं। तो बस इसको मैं आचमन कर चुकी हूँ पानी से, जो मैंने यहाँ पे रखा हुआ था। तो शाम टाइम में, सुबह टाइम, दोनों टाइम ये करना चाहिए। भगवान का होता है एक स्नान करके सबसे सुबह आप लोग करते हैं ना, ऐसे शाम को भी इनको करवाइए। तो यहाँ पर स्नान तो उतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन पानी का छिड़काव बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है रुई। तो कहते हैं ना सिंगल बाती नहीं लगानी चाहिए, तो यहाँ पे मैं डबल कर रही हूँ। ऐसे सबको पता होगा ये चीज़ें, लेकिन मैं आप तक शेयर करूँ जैसे मैं करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने कर दिया है। और जो आप चाहे तो घी का तेल दीपक जला सकते हैं, यहाँ पे मैं तिल का दीपक जलाती हूँ। तो ये सब दीपक जला दूँगी। और उसके बाद आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, पानी तो हमेशा रहना ही चाहिए। एक चीज़ और है, जो माचिस है, माचिस कभी मंदिर में नहीं रखना चाहिए। इससे ये भूल कर भी कभी भी ना रखें। आप पूजा वगैरह जलाने वलाने के बाद सीधे आप हटा सकते हैं। आप देख रहे हैं कि मेरा जो आ, मतलब पूजा का सामान है, एक देख रहे हैं ना, उसमें आ, मतलब अलमारी पे रखा हुआ है। तो माचिस हमेशा मंदिर से अलग ही रखना चाहिए, इससे धन की प्राप्ति नहीं होती है। जो धन कमाया हुआ होता है वो जल्दी खर्च हो जाता है और रुकता नहीं। जितना भी आप कमा के कुछ भी करें, लेकिन ये नहीं होगा, मतलब रुकेगा नहीं। तो इसलिए मैं आपको कह रही हूँ। तो यही सारी चीज़ें मैं आप तक शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ से मैं तुलसी का पत्ता डालना भूल गई थी पानी में, तो हमेशा आप डाल दीजिए। अगर आप कहीं जा भी रहे हैं काफ़ी दिन के लिए, तो जैसे कि आप भोग वगैरह पूजा पाठ नहीं कर सकते, तो हमेशा एक लोटा जल और तुलसी दल उसमें डाल के हमेशा रख दीजिए। आप कभी भी आइएगा तो ये भगवान से इतना कह के जाइए कि हाँ भगवान जी, मैं इतने दिन के लिए जा रही हूँ, आप इतने में ही मतलब आप एडजस्ट करिए या खुश रहिए, कुछ भी कह सकते हैं। तो हम लोग भी ऐसे ही करते हैं। तो यहाँ पे दीपक लग चुका है, अब मैं लगा रही हूँ अगरबत्ती, धूमबत्ती अगरबत्ती कर दूँगी। और उसके बाद आगे देखिए क्या क्या मैं करती हूँ।
और यहाँ पर दीपक वगैरह जलाने के बाद तुलसी माता को भी मतलब दीपक लगाती हूँ। तो मैं एक तो दीपक यहाँ पे लगाऊँगी, एक जो दरवाजे के पास मेन जिसे हम लोग एंटर करते हैं ना, वहाँ पे हम एक दीपक लगाते हैं। और धूप बत्ती जो है ना अन्नपूर्णा के नाम से हम रसोई घर में लगाते हैं। ये यहाँ पर इस चीज़ को अगर आप करेंगे ना अन्नपूर्णा, तो कभी आपको भोजन या किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। माता रानी आप पे हमेशा कृपा बनाए रहेंगी। और ये मुझे ऐसी सारी चीज़ें नहीं पता था, कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे आने के बाद पता चला है। जैसे मेरी सासू माँ करती हैं तो वैसे सेम मैं भी करती हूँ। तो मम्मी से मैंने पूछा तो मम्मी मत यही बता रही थी। तो जो नहीं करते हैं अन्नपूर्णा के नाम से धूप धुआँ मतलब दीपक धूपबत्ती नहीं लगाते हो तो प्लीज़ आप लोग लगाइए। अन्नपूर्णा का भी एक रसोई घर में उन्हीं का वास होता है। तो उसके बाद दीपक जलाया और फिर से मैंने आरती पे जो दीपक जलाने के बाद पानी का आचमन किया है, वैसे आप लोग भी करना चाहिए क्योंकि दीपक जलाने प्रज्वलित करने के बाद इनको पानी मतलब हल्का सा इसका नहीं वारते हैं, तो वो भी आपको करना चाहिए, आचमन ज़रूर करना चाहिए। तो यहाँ पे बस मैं लक्ष्मी जी का आह्वान कर रही हूँ, मतलब आह्वान क्या मतलब आरती करना चाहिए लक्ष्मी जी का। तो बस यहाँ पे लक्ष्मी जी की मैं आरती करूँगी। आरती करने के बाद फिर दो दिया मैंने तैयार रख कर लिया, एक तो बाहर जला तुलसी माता को। तो ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन आपको बतानी थी मुझे, तो वो मैं आपको बता रही हूँ। और घंटी और शंख ये चीज़ें कभी शाम टाइम में आप ना बजाएं, इससे धन की लक्ष्मी जो आती हैं वो भी वापस चली जाती हैं। ये शास्त्रों में लिखा हुआ है, ये मेरी खुद की कहानी नहीं है। जो जानकारी मैं आपको बताती हूँ ये हर चीज़ लिखा, हर चीज़ जानकारी मुझे होती है, वो सारी चीज़ें मैं आप तक शेयर करती हूँ। तो माचिस से देखिए मैंने दीपक जला के फटाफट तुरंत हटा दिया, तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखें। पहला तो शंख ना आप बजाएं ना घंटी बजाएं। सुबह टाइम में आप कर सकते हैं लेकिन इस टाइम में नहीं कर सकते। तो ये देखिए मैं मैं भी मतलब आरती कर रही हूँ और आरती ऐसे ही मैं सिंपल तरीके से करती हूँ। मेरा शाम का पूजा एकदम सिंपल नॉर्मल तरीके से ही होता है। तो दो दीपक जलाई हूँ जैसा कि बाहर के लिए और वहाँ के लिए। और कोई ज़रूरी नहीं है कि शाम को आपको मतलब स्नान करके फिर मंदिर में जाना है या पूजा पाठ वगैरह करना है, तो आप पानी का मतलब छिड़काव करके भी आप दीपक जला सकते हैं। अगर आप फ्रेश ना हुए हों तो। अगर आपको नहीं मन, कभी-कभी होता है ना कि मन नहीं मानता कि नहीं हम अभी वॉशरूम से होके आए तो हम नहाना मतलब ज़रूरी है। अगर आप नहाना चाहते तो नहाइए, नहीं नहाना चाहते तो आप ना नहाइए। ऐसा कोई शास्त्र में नहीं लिखा है कि बिना नहाए आप मतलब मतलब शाम को भी नहाना ज़रूरी है। तो ये लीजिए आप लोग भी आरती लीजिए। यहाँ पे मेरी आरती हो चुकी है। बस भोलेनाथ आप लोग की कृपा बनाए रखे, भगवान से बस यही प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी को हर मनोकामना आपकी पूर्ण हो भोलेनाथ। और इसके बाद मैं जो गौरी को मतलब सिंदूर चढ़ता है वो सुबह हो या शाम में दोनों टाइम लगाती हूँ।
आप लोग पूजा कैसे करते हैं ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और जो मुझे पता था वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दे रही हूँ। यहाँ पे शाम टाइम में मैं सिर्फ दूध का भोग लगाती हूँ। अगर आप चाहें तो मीठा वगैरह शाम में अगर अच्छा कुछ बना रहे हैं, हलवा है या खीर है, कुछ और भी लगा सकते हैं, फल है। जैसे कोई फेस्टिवल वगैरह होता है तो हम मतलब भोग वगैरह जो भी मीठा कुछ अच्छा बनाते हैं ना, तो भगवान को समर्पित वैसे भी करते हैं। और हमारे यहाँ शालिग्राम है तो सुबह शाम तो भोग लगता ही है। तो अभी शाम टाइम का खाना बना नहीं है, जैसे बनेगा उसके बाद तुलसी दल पड़ेगा और उसके बाद ही खाना दिया जाता है। तो ये छोटी सी पूजा तो ये पूजा कैसे लगी ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाय।